नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम जानेंगे विद्यापति को। तो इनका जन्म 1350 ईस्वी और मृत्यु 1450 ईस्वी मान्य है। विद्यापति के गुरु का नाम पंडित हरि मिश्र था। विद्यापति बिहार प्रांत के दरभंगा जिले के विपसी नामक ग्राम के निवासी थे। भाषा की दृष्टि से विद्यापति द्वारा रचित तीन प्रकार की भाषाओं में इनकी रचनाएं हैं, जिसमें संस्कृत, अवहट्ट और मैथिली है। और ये सर्वाधिक प्रचलित हैं मैथिली भाषा में रचित पदावली से। और गोरक्ष विजय इनका नाटक है। और अवहट्ट भाषा में रचित इनकी रचनाएं हैं कीर्तिलता और कीर्ति पताका। और संस्कृत में शैव सर्वस्वसार, गंगा वाक्यावली, दुर्गा भक्त तरंगिणी, भूपरिक्रमा, दान वाक्यावली, पुरुष परीक्षा, विभाग सार, लिखनावली और गया पत्तलक वर्णकृत। और दोस्तों कीर्तिलता में कीर्ति सिंह और कीर्ति पताका में शिव सिंह की वीरता का और उदारता का चित्रण है। गोरक्ष विजय का गद्य भाग संस्कृत में और पद्य भाग मैथिली में है। विद्यापति तिरहुत के राजा शिव सिंह और कीर्ति सिंह के राज दरबारी कवि थे। विभिन्न विद्वानों ने विद्यापति को श्रृंगारी एवं भक्त तथा रहस्यवादी कवि माना है और उन विद्वानों का समूह इस प्रकार है। श्रृंगारी कवि मानने वाले समूह के विद्वान है हरप्रसाद शास्त्री, रामचंद्र शुक्ल, सुभद्रा झा, राम कुमार वर्मा, राम वृक्ष बेनीपुरी। और भक्त मानने वाले विद्वानों का नाम है बाबू ब्रजनंदन सहाय, श्याम सुंदर दास और हजारी प्रसाद द्विवेदी। तथा रहस्यवादी कवि मानने वाले विद्वानों में जॉर्ज ग्रियर्सन, नागेंद्र नाथ गुप्त और जनार्दन मिश्र। बच्चन सिंह ने विद्यापति को जातीय कवि कहा है। महामहोपाध्याय हरप्रसाद शास्त्री ने विद्यापति को पंचदेवोपासक स्वीकार किया है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों की मादकता को नागिन की लहर कहा है। और दोस्तों इसे आप जरूर याद करें क्योंकि यह बहुत ही प्रसिद्ध है और बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि नागिन की लहर किस कवि ने किसके बारे में कहा है। और दोस्तों यह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने पदावली के श्रृंगारिक पदों के बारे में कहा है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने विद्यापति को श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि कहा है। आचार्य शुक्ल ने विद्यापति के संबंध में लिखा है, और दोस्तों यह बहुत ही प्रसिद्ध लाइनें हैं, इन्हें जरूर आप याद कर लीजिए। आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। विद्यापति के प्रशंसकों ने इन्हें कई उपाधियां दी और वे निम्न हैं: अभिनव जयदेव, कवि शेखर, कवि कंठहार, नव कवि शेखर, खेलन कवि, दशावधान, पंचानन, मैथिल कोकिल आदि प्रमुख उपाधियों से विभूषित किया गया। विद्यापति शैव संप्रदाय के कवि थे। विद्यापति कृत कीर्तिलता की रचना भृंग भृंगी संवाद के रूप में हुई है। और दोस्तों, कीर्तिलता से संबंधित प्रमुख पंक्तियां हैं देसिल बयना सब जन मिठ्ठा ते तैसन जम्पाओ अवहट्टा। यह बार बार परीक्षा में आता है, इसलिए आप इन पंक्तियों को जरूर याद कर लीजिए। और पदावली से जो प्रमुख पंक्तियां हैं, खने खने नयन कोन अनुसरई, खने खने वसत धूलि तनु भरई। इस प्रकार की जो पंक्तियां हैं परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि यह किस कवि द्वारा रचित हैं और किस खंड में है, इसलिए इनके खंड और रचनाओं को तथा प्रकाशन वर्ष जरूर याद करें। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।